नमस्कार बच्चों, स्वागत है आपका इस वीडियो में, जिसमें हम कक्षा आठवीं का पाठ कविता दीवानों की हस्ती की व्याख्या की बात करेंगे गायन के साथ। तो शुरू करते हैं। हम दीवानों की क्या हस्ती है, आज यहाँ कल वहाँ चले, मस्ती का आलम साथ चला, हम धूल उड़ाते जहाँ चले। आए बनकर उल्लास अभी, आँसू बनकर बह चले अभी, सब कहते ही रह गए, अरे तुम कैसे आए कहाँ चले। तो बच्चों, हम इस वीडियो में प्रथम दो पद्यांशों की व्याख्या की बात करेंगे। दीवानों का मतलब है बेफिक्री या मस्ती का जीवन जीने वाले, अर्थात स्वाधीनता सेनानी। हस्ती का मतलब औकात, मस्ती का मतलब खुशी, आलम का मतलब संसार, धूल उड़ाते खुशी मनाते, उल्लास का मतलब खुशी। तो क्रम से व्याख्या करेंगे, ठीक है। तो सर्वप्रथम ये किनकी रचना है? भगवती चरण वर्मा जी की, ठीक है बच्चों। तो प्रथम पद्यांश की व्याख्या जो है, कवि जी कहते हैं कि आज़ादी के लिए अपना सब कुछ अर्पित करने को तत्पर वीरों का मन जोश से भरा हुआ है। इन वीरों का कहना है कि देश की महानता तथा गरिमा के सामने हमारी क्या औकात, हमारी कोई औकात नहीं है। हम तो आज़ादी के दीवाने हैं। अंग्रेज़ी सरकार के खिलाफ नीतियाँ तय करने के लिए हम एक जगह नहीं रुकते। आज हम यहाँ हैं तो कल कहीं और होंगे। हम जिधर भी जाते हैं खुशियों का संसार हमारे साथ होता है। हमारा यह आना जाना खुशियों से भरा होता है। क्यों? हम चाहते हैं कि लोगों के जीवन में खुशियाँ भर सकें। ठीक है बच्चों, तो ये प्रथम पद्यांश का एक भावार्थ है, व्याख्या है। आए बनकर उल्लास अभी, आँसू बनकर वह चले अभी, सब कहते हैं ही रह गए, अरे तुम कैसे आए कहाँ चले। तो अंग्रेज़ी सरकार की निगाहों से बचते हुए आज़ादी के दीवाने जब लोगों के बीच पहुँचते हैं तो वहाँ खुशी का वातावरण बन जाता है। किसी का बाप, किसी का बेटा, किसी का भाई, और दूसरा आज़ादी। जब वे वहाँ से अन्यत्र जाने की तैयारी करते कहीं और, तो उन सभी की आंखों में आंसू आ जाते हैं। विरह, पिछड़ना, अर्थात बहुत दुखी होते हैं। लोग उनसे पूछते हैं कि तुम अभी तो आए हो, इतना जल्दी कहाँ के लिए चल पड़े, तुम्हें यहाँ कुछ दिन और रुकना चाहिए। और दुख ये भी होता था ना कि कल को शहीद हो जाएंगे, आए वापस ना आए। तो ये प्रथम दो पद्यांशों की व्याख्या है बच्चों, ठीक है, धन्यवाद।